नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। हमारी पिछली video में हमने आसमान में चमकने वाली बिजली, बादलों का गर्जना, बादलों का बनना, बारिश और ओलावृष्टि के बारे में बहुत कुछ जाना था। और हमारे आज के इस video में हम जानेंगे कि क्या मनुष्य अपनी इच्छा से बारिश करवा सकते हैं, यदि हाँ तो कैसे। साथ ही हम जानेंगे कुछ और भी रोचक बातों के बारे में। तो अगर आपको हमारा ये video पसंद आए और आप इससे कुछ नया सीखें तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हमारे जानकारी भरे वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। मैं हूं कमल निषाद और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Dear Master. आइए स्क्रीन पर देखते हैं, क्या मानव द्वारा भी बारिश कराई जा सकती है? जी हाँ, मनुष्य बारिश करवा सकते हैं और करवाते भी हैं। आपने संगीत सम्राट तानसेन के राग मल्हार के बारे में सुना होगा। ऐसा कहा जाता है कि तानसेन राग मल्हार गाकर बारिश करवा देते थे। ऐसी और भी कई दंत कथाएं प्रचलित हैं, पर आज के हमारे इस video में हम मनुष्यों द्वारा वैज्ञानिक तरीके से कराई जाने वाली बारिश के बारे में जानेंगे, जिसे cloud seeding यानी मेघ बीजन कहते हैं। Cloud seeding क्या है? जब बारिश की कमी से फसलें सूख रही हों और कोई बड़ा क्षेत्र सूखे की चपेट में आ जाए या ऐसी ही कोई अन्य समस्या होने पर वहां बारिश कराने के लिए वैज्ञानिकों ने जो तरीका खोजा है उसे cloud seeding या कृत्रिम वर्षा कहते हैं। Cloud seeding का पहला प्रयोग 1946 में अमेरिकी रसायन और मौसम विज्ञानी विंसेंट जे शेफर द्वारा किया गया था और इसके बाद से इसे कई देशों द्वारा समय-समय पर उपयोग किया जाने लगा है। Cloud seeding कैसे काम करती है, इसे समझने से पहले हम ये जान लेते हैं कि इस तकनीक के क्या फायदे हैं और विश्व के अलग-अलग देशों में cloud seeding कहां-कहां और कैसे उपयोग किया जा रहा है। शादी के फंक्शन के लिए लोग बहुत मेहनत से तैयारियां करते हैं, कपड़े, मेकअप और सजावट से लेकर परफेक्ट खाने तक। पर यदि शादी के फंक्शन के दौरान बारिश हो जाए तो सारी मेहनत बेकार हो जाती है और मेहमानों को भी परेशानी होती है। तो ऐसे में यदि कोई कंपनी आपकी शादी के दिन आपके क्षेत्र में बारिश को रोकने और सुहाने दिन की गारंटी दे तो कैसा रहेगा? जी हाँ, ऐसी कुछ cloud seeding करने वाली कंपनीज यूरोप और दुनिया के कई अलग-अलग भागों में हैं जो आपकी शादी के दिन बारिश ना होने और खुले आसमान की गारंटी देती हैं। पर इन कंपनीज का पैकेज लगभग एक लाख यूरो से शुरू होता है। कई ऐसे देश जिन्हें भारी बर्फबारी का सामना करना पड़ता है, वहां cloud seeding का उपयोग करके बादलों को मुख्य शहरों में आने से पहले ही किसी दूसरी जगह पर बरसने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। इसके बाद जब वे बादल आगे मुख्य शहरों तक पहुंचते हैं तो उन बादलों में नमी कम बचती है, जिससे मुख्य शहर भारी ओलावृष्टि से बच जाते हैं।
चाइना की राजधानी बीजिंग में सन 2008 में जब ओलंपिक गेम्स खेले गए थे, तब चाइनीज गवर्नमेंट ने उन ओलंपिक गेम्स की ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी से पहले cloud seeding के द्वारा पहले ही बारिश करा दी थी, ताकि बादलों में नमी कम हो जाए और ओलंपिक गेम्स की ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी के दौरान बारिश ना हो तथा स्टेडियम सूखा रहे। पर उन्होंने cloud seeding के लिए हवाई जहाज की बजाय मिसाइल का प्रयोग किया था। चाइना में cloud seeding का उपयोग बहुत ज्यादा होता है और इसी वजह से वहां ऐसे मामले भी आते रहते हैं जब एक प्रांत दूसरे प्रांत पर बारिश चोरी करने यानी Rain theft का इल्जाम लगाते हैं। होता यह है कि चाइना में वर्षा के दिनों में जब मानसूनी बादल वर्षा लेकर आते हैं तो बादलों के रास्ते में पड़ने वाला कोई एक प्रांत cloud seeding करके अपने यहाँ ज्यादा बारिश करवा लेता है। इससे उन बादलों की नमी बहुत कम हो जाती है। फिर जब वे बादल आगे बढ़कर किसी दूसरे प्रांत में जाते हैं तो उस प्रांत को कम बारिश मिलती है, क्योंकि बादल पहले ही काफी हद तक खाली हो चुके होते हैं। फिर ये प्रांत जिसे कम बारिश मिली है, ये उस प्रांत पर आरोप लगाता है कि उन्होंने इसकी बारिश चुरा ली। वियतनाम वार के दौरान वहां पर ऑपरेशन पोपोए के तहत यूएस एयरफोर्स द्वारा सन 1967 से 72 के बीच हो ची मिन्ह ट्रायल के पास एक खास स्थान पर बहुत अधिक बारिश कराई गई थी, ताकि बाढ़ और भूस्खलन से उस सड़क को खराब किया जा सके जिस सड़क से वहां की नॉर्थ वियतनामीज मिलिट्री को सभी जरूरी सामान पहुंचाया जाता था। तो इस प्रकार cloud seeding का उपयोग युद्ध में हथियार के रूप में भी किया जा चुका है। ऐसा नहीं है कि भारत में cloud seeding का इस्तेमाल नहीं होता। सन उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ चौरासी, सत्यासी और उन्नीस सौ तिरानवे और चौरानवे में भी तमिलनाडु सरकार ने सूखे से बचने के लिए इस तकनीक का उपयोग किया था। 2003 और 4 में कर्नाटक सरकार और महाराष्ट्र सरकार द्वारा भी cloud seeding का उपयोग किया गया और इसके बाद के वर्षों में भी भारत में इस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता रहा है। आपने सर्दियों में ये जरूर सुना होगा कि दिल्ली में हर साल सर्दियों में फॉग और स्मोक मिलकर स्मॉग बन जाता है और पॉल्यूशन का स्तर बहुत बढ़ जाता है। ऐसे पॉल्यूशन से बचने के लिए यदि वहां बारिश करा दी जाए तो स्मॉग से राहत मिल सकती है और कई देश ऐसा करते भी हैं। साथ ही कुछ देशों में एयरपोर्ट के आसपास फॉग हटाने के लिए भी cloud seeding की मदद ली जाती है ताकि हवाई जहाज की लैंडिंग और टेक ऑफ में आसानी हो। इसी तरह UAE, Indonesia, Israel, Kuwait, Singapore, Malaysia, Sumatra, Sri Lanka, US, Canada और यूरोप के कई देश Bulgaria, France, Spain, Russia, Germany, Slovenia, UK, साथ ही ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका में भी cloud seeding का उपयोग किया जाता है। तो इस तरह cloud seeding का उपयोग कई तरह के फायदों के लिए किया जाता है। आइए अब जानते हैं कि cloud seeding कैसे की जाती है।
सामान्य तौर पर वर्षा करने के लिए कुछ प्राकृतिक परिस्थितियां जिम्मेदार होती हैं, जैसे हवा में उपस्थित जल वाष्प का ज्यादा सघन होकर बादल बनना, बहुत सारी जल वाष्प मिलकर पानी की बूंदें बनना, बूंदों का ज्यादा बड़ी और भारी होकर नीचे गिरना आदि। ये सभी प्राकृतिक घटनाएं हैं जिससे सामान्य तौर पर वर्षा होती है और इन सभी के बारे में हमने हमारी पिछली वीडियो में जाना था। आप चाहें तो इस आई बटन पर क्लिक करके हमारे उस पिछले वीडियो पर जा सकते हैं और बादल एवं वर्षा आदि के बारे में जान सकते हैं। पर कृत्रिम वर्षा या cloud seeding में यही सारी परिस्थितियां मानव द्वारा स्वयं तैयार की जाती हैं। इसके तीन स्टेप्स हैं। पहला, सबसे पहले जहां बारिश करनी हो वहां केमिकल का इस्तेमाल करके हवा के द्रव्यमान यानी मास को ऊपर की तरफ भेजा जाता है, जिससे वर्षा के लिए बादल बन सकें। इसके लिए calcium chloride, calcium carbide, calcium oxide, नमक और यूरिया के यौगिक एवं यूरिया और अमोनियम नाइट्रेट के यौगिकों का उपयोग किया जाता है। ये यौगिक हवा से जल वाष्प को सोखकर संघनन की प्रक्रिया शुरू कर देते हैं। दूसरा, बादल बनने के बाद उसके द्रव्यमान को नमक, यूरिया, अमोनियम नाइट्रेट, सूखी बर्फ यानी ड्राई आइस और कैल्शियम क्लोराइड का उपयोग करके बढ़ाया जाता है। तीसरा, पहला और दूसरा चरण वर्षा करने लायक बादल बनाने के लिए होते हैं। इसके बाद तीसरा चरण तब अपनाया जाता है जब बादल प्राकृतिक रूप से या कृत्रिम रूप से तैयार हो जाएं। इस तीसरे स्टेप में बादलों को ठंडा किया जाता है। इसके लिए बादलों में हवाई जहाज की मदद से सिल्वर आयोडाइड और सूखी बर्फ का छिड़काव किया जाता है। ठंडा होने पर बादलों में जल वाष्प आइस क्रिस्टल में बदल जाते हैं और जब उनका आकार बड़ा हो जाता है तो वे बूंदों के रूप में बरसने लगते हैं। यदि बादल पहले से मौजूद हों और बारिश ना हो रही हो तो सीधे तीसरे स्टेप को अपनाकर भी बारिश करवाई जा सकती है। आपने कई बार देखा होगा कि आपके क्षेत्र में बादल आते हैं और बिना बारिश किए ही चले जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में जब आपके क्षेत्र में बादल छाए हुए हों तब cloud seeding करके उन बादलों को बरसने पर मजबूर किया जा सकता है। इसके लिए जहां बारिश करानी हो वहां रेडार और सैटेलाइट जैसे मौसम विज्ञान संबंधित उपकरणों से नजर रखी जाती है और जैसे ही उन्हें कोई कोमुलस बादल दिखाई देता है जो सीडिंग के लिए सही हो तो उसकी सूचना जल्दी से वहां उपस्थित हवाई जहाज के पायलट को दी जाती है। तो इससे पहले कि वह कोमुलस बादल वहां से गुजर जाए, जल्दी से हवाई जहाज उन बादलों के ऊपर से उड़ाकर सिल्वर आयोडाइड और शुष्क बर्फ का छिड़काव उन बादलों पर किया जाता है। यही cloud seeding है और इस छिड़काव के कुछ देर बाद बारिश शुरू हो जाती है। आजकल cloud seeding के लिए हवाई जहाज की बजाय मिसाइल का उपयोग ज्यादा किया जाने लगा है। ये मिसाइल बादलों के ऊपर जाकर इस तरह फटती हैं कि मिसाइल के साथ भेजी गई सिल्वर आयोडाइड और शुष्क बर्फ का छिड़काव आसानी से हो जाता है और इन मिसाइल्स का उपयोग हवाई जहाज की अपेक्षा थोड़ा सस्ता पड़ता है।
यहाँ ये बात ध्यान रखने वाली है कि cloud seeding के लिए बादलों का निर्माण बिल्कुल शून्य से करना बहुत मुश्किल होता है और इस बात की कोई गारंटी नहीं होती कि बादलों का निर्माण मन मुताबिक होगा या नहीं, क्योंकि इतनी मेहनत से बादल बनाने की प्रक्रिया चल रही हो और हवा कुछ इस तरह चलने लगे कि बनाए हुए बादल किसी और क्षेत्र की तरफ उड़ जाएं तो बहुत ज्यादा समय और धन का नुकसान होगा। इसीलिए बादल बनाने की अपेक्षा पहले से उपस्थित बादलों पर cloud seeding करना ज्यादा बेहतर और कारगर होता है। इसीलिए ज्यादातर cloud seeding करने वाली कंपनीज पहले से तैयार बादलों की सीडिंग करना ही ज्यादा पसंद करती हैं। Cloud seeding यानी मेघ बीजन के लाभ: वर्षा में वृद्धि के लिए, ओलावृष्टि से होने वाले नुकसान को कम करने के लिए, कोहरा हटाने के लिए, वायु प्रदूषण को कम करने के लिए आदि। Cloud seeding से होने वाले नुकसान: यह काम काफी खर्चीला होता है। कुछ वैज्ञानिकों का कहना है कि cloud seeding में उपयोग होने वाले केमिकल्स यदि अधिक मात्रा में उपयोग किए जाएं तो पानी और मिट्टी को प्रदूषित कर सकते हैं। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि cloud seeding प्रकृति के साथ छेड़छाड़ है और इसका ज्यादा उपयोग करने से मौसम का टाइम टेबल बिगड़ता है और जलवायु में स्थायी बदलाव भी आ सकता है। तो आज के हमारे इस video पे हमने cloud seeding के बारे में समझा और साथ ही हमने ये जाना कि मनुष्य विज्ञान के क्षेत्र में इतना आगे बढ़ गया है कि प्रकृति के ना चाहते हुए भी अपनी मर्जी से बारिश करवा सकता है। और हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये video और इसमें दी गई जानकारी जरूर पसंद आई होगी और हमारे इन मोशन ग्राफिक्स और मॉडल से आज आपने बहुत कुछ सीखा और जाना होगा। तो अगर आपको हमारा ये video सच में पसंद आया और आपने इससे कुछ नया सीखा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हमारे जानकारी भरे वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। और हमें कमेंट कीजिए यदि आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं। आप हमसे सोशल मीडियाज पर भी जुड़ सकते हैं। तो और भी जानकारी भरी वीडियोस के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। फिर मिलेंगे अगले video में।